Albela Study Centre में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं LCM और HCF को बताने वाला हूँ। बहुत ही अच्छा तरीके से बताऊंगा। बताने से पहले एक छोटा सा निवेदन है कि ये वीडियो समझ में आए तो वीडियो को एक लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारा न्यू आने वाले वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। तो हम चलते हैं, कोई संख्या लेकर देखते हैं। तो आइए देखते हैं। हम संख्या लेते हैं, एक संख्या लेते हैं बारह और एक संख्या लेते हैं सोलह। इसका हमको LCM निकालना है, LCM निकालना है इसका हमें। तो सबसे पहले हम दो से लगा के जांचेंगे। दो से जहाँ तक कट जाएगा वहाँ तक कटाएंगे। उसके बाद दो से न कटने वाला हो तो उसके बाद तीन से कटाएंगे। तीन से जब न कटेगा तो चार से कटाएंगे। पहले हम दो से ही लगा कर देखते हैं। तो जब दो से लगाएंगे इसको तो इसको कट जाएगा छः मरतबे, छः दूना बारह हो जाएगा। इसको दो से जब कटाएंगे तो दो आठे सोलह, आठ मरतबे कट गया। अब फिर देखिए दो का पहाड़ा में छः भी है और दो का पहाड़ा में आठ भी है, इसलिए यह फिर दो से कट जाएगा। दो से यह कै मरतबे कटेगा, तीन मरतबे कटेगा और यह चार मरतबे कटेगा कटेगा। अब आप देखिए कि दो से तीन नहीं कटेगा लेकिन दो से चार कट जाएगा। तो इसको पहले आप कटाते चलिए। दो से लगाएंगे, तीन नहीं कटा, चार दो मरतबे कट गया। फिर यदि हम इसको दो से लगाते हैं तो तीन नहीं कटेगा, दो एक मरतबे कट जाएगा। फिर दो से लगा दीजिए, तीन का तीन रह जाएगा, दो एक कम दो। अब देखिए अब तो कुछ नहीं है कटने वाला कि तीन है, तो इसको आप फिर तीन से लगा दीजिए, इसलिए आया जाएगा एक मरतबे, तीन एक कम तीन कट गया, पूरा एक एक आ गया। अब हम क्या करेंगे, इस सब को गुना कर लेंगे और गुना करने के बाद जो संख्या आएगा वही हमारा इस दोनों का LCM होगा। तो चलिए गुना करते हैं। दो बार दो चार बार है, एक दो तीन चार बार है, तो दो एक दो तीन चार गुना तीन। अब इसको आप गुना कीजिए, दो से इस दो में, फिर इस दो से इस दो में, इससे इसमें और इससे इस तीन में कर दीजिए। तो इसको आप गुना कर लीजिए, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह और सोलह तिहाई अड़तालीस, यही इसका LCM आया। मतलब सोलह और सॉरी बारह और सोलह के बीच सबसे छोटी संख्या अड़तालीस है LCM, जो हमको बारह के पहाड़ा में मिलता है और सोलह का भी मिलता है। बारह चौके अड़तालीस और सोलह तिहाई और सोलह तिहाई अड़तालीस मिलता है, यही है। अब हम तीन डिजिट वाले संख्या को लेकर देख लेते हैं। जैसे में ले लेते हैं बारह सोलह और अठारह। इसको देखकर समझ लेते हैं तीन अक्षर डिजिट वाले संग नंबर को। फिर इसको दो से लगाएंगे, छः मरतबे कट जाएगा, यह आठ मरतबे कट जाएगा और यह नौ मरतबे कट जाएगा। अब यहाँ पे दो से छः कटेगा, आठ कटेगा, नौ नहीं कटेगा। इसलिए जब तक दो संख्या हमारा कटता है तो हम लगाएंगे दो से। दो से लगा रहे हैं तो यह तीन का आ गया और यह चार आ गया, यह नहीं कटेगा, नौ का नौ है। अब यहाँ ये बात ध्यान रखना है कि एक संख्या से हम लगा रहे हैं तो दो को कटना है। यदि हम दो से लगाते हैं तो तीन नहीं कटेगा, चार कट जाएगा और नौ नहीं कटेगा। इसलिए पहले तीन से हम लगाते हैं। तीन से तो तीन एकम तीन और चार के चार और तीन थी नौ। यहाँ पर चार नहीं कटा है तीन से, तीन के पढ़ा में चार थोड़े ही है। अब तो लगाइएगा, चूँकि दोनों एक संख्या से लगाने पर दोनों नहीं कटेगा, इसलिए इसको न, नहीं लगाइए, इतना पर ही आप इसको गुना कर दीजिए। तो दो गुना दो गुना तीन गुना चार गुना तीन, तो दो दूना चार, चार तीन बारह, बारह चौका अड़तालीस, अड़तालीस तिहाई एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस आ गया। यही हमारा LCM आ गया है यहाँ पे LCM. तो उम्मीद करता हूँ कि LCM आप लोग बहुत ही अच्छा से समझ गए होंगे। अब HCF को बनाकर देखते हैं। तो हम एक संख्या लिए हुए हैं चौदह और बाईस, इसका हमें HCF ज्ञात करना है। तो हम सब ये जानते हैं कि छोटी संख्या से बड़ी संख्या में भाग दी जाती है। तो इसको लिखिए, चौदह को ऐसे लिखिए और बाईस को अंदर में रख दीजिए। अब यहाँ समझते हैं कि चौदह का पहाड़ा कितने बार पढ़ेंगे कि बाईस आए या बाईस से कम है। तो चौदह का पहाड़ा यदि हम दो बार पढ़ते हैं तो चौदह दूना अट्ठाईस अर्थात बाईस से अधिक हो जा रहा है, इसलिए इसको दो मरतबे नहीं एक मरतबे ही लगाएंगे। तो चौदह एकम चौदह, तो दो में से चार नहीं घटेगा तो एक दही इससे ले लेंगे बारह, बारह में से चार घटा तो आठ बचा। अब इसके बाद क्या करते हैं, फिर इसको घेरते हैं और जो यहाँ संख्या है उसको यहाँ पे रख देते हैं। तो फिर समझेंगे कि आठ का पहाड़ा कितने बार पढ़ें कि चौदह या आए या चौदह से कम आए। तो हम आठ का पहाड़ा दो बार पढ़ते हैं तो सोलह हो जाएगा, इसलिए आठ का पहाड़ा एक बार बार ही पढ़कर लगाएं तो आठ एकम आठ, घटा दीजिए इसको, चार में से आठ नहीं घटेगा, एकदम इससे ले लेंगे चौदह, चौदह में से आठ घटेगा तो छः बचेगा। फिर इसको घेरेंगे, छः को घेरेंगे और आठ को यहाँ पे लाकर रख देंगे। फिर छः का पहाड़ा कितने बार पढ़ेंगे कि आठ आए या आठ से कम आए। छः का पहाड़ा यदि दो बार पढ़ते हैं दो बार तो छः दूना बारह हो जाएगा, इसलिए छः कम छः ही रहेगा। अब इसको घटा दीजिए, आठ में से छः घटेगा तो दो बचेगा। फिर इसको घेरिए और इस छः को यहाँ पे ला दीजिए। तो दो का पहाड़ा कितने बार हम पढ़ेंगे कि छः या छः से कम आए, तो दो का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ते हैं तो दो तिहाई छः आ गया, तो छः में से छः घटा तो जीरो बच गया। जब तक हमारा जीरो ना आ जाए तब तक हम भाग देते रहे हैं, देते आए हैं। देखिए यहाँ पे पूरा देते आए हैं, हमारा जीरो आ गया, मतलब इसका काम ख़त्म हुआ। तो जो लास्ट में भाजक आता है, भाजक माने लास्ट में जिस संख्या से भाग दी जाती है वही हमारा HCF होता है। तो यहाँ आप लिख दीजिए चौदह और बाईस का HCF बराबर दो, यही हुआ, इसका HCF दो आ गया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया है। एक और संख्या लेकर हम देख लेते हैं। तो हम एक संख्या लिए हुए हैं एक सौ नब्बे और दो सौ पच्चीस, इसका HCF बनाना है। तो बड़ी संख्या को अंदर रखिए और छोटी से भाग देंगे दो सौ पच्चीस। अब यहाँ समझिए कि नब्बे का एक सौ नब्बे का पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे कि हमारा दो सौ पच्चीस है या दो सौ पच्चीस से कम है। तो यदि हम एक सौ नब्बे का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो हमारा तीन सौ अस्सी होगा, अर्थात दो सौ पच्चीस से अधिक हो जा रहा है। इसलिए हम इसको एक मर्तबे ही लगाएंगे तो एक सौ नब्बे। अब इसको घटा दीजिए, पाँच में से जीरो घटा तो जीरो, दो में से नौ नहीं घटेगा, एक दही से ले लेंगे, हो जाएगा बारह, बारह में से नौ घटा तो तीन। अब इसको घेर दीजिए और एक सौ नब्बे को यहाँ ला दीजिए। अब फिर पैंतीस का पहाड़ा हम कितने बार पढ़ेंगे कि एक सौ नब्बे आए या एक सौ नब्बे से कम आए। तो पैंतीस का पहाड़ा यदि हम छः बार पढ़ते हैं तो एक सौ नब्बे से अधिक हो जाएगा, इसके इसलिए हम इसको पाँच से ही लगाते हैं। तो पचास पच्चीस के पाँच हाथ में दो और पाँच तीन पंद्रह दो सत्रह, एक सौ पचहत्तर आया हमारा। यदि छः से लगाते तो एक सौ पचहत्तर से अर्थात मतलब नौ एक सौ नब्बे से अधिक हो जाता है, इसलिए पाँच से ही लगाए हैं। इसको घटा लीजिए, जीरो में से पाँच नहीं घटेगा, एक दही इससे ले लेंगे, हो जाएगा दस, दस में से पाँच घटेगा तो पाँच बचेगा। यहाँ पे एक दही दे दिए हैं तो आठ बचा है, आठ में सात घटेगा तो एक। फिर इसको घेरिए और पैंतीस को ला दीजिए। तो पंद्रह का पहाड़ा कितने बार पढ़ें कि पैंतीस आए या फिर पैंतीस से कम आए, तो पंद्रह दूना तीस हो जाएगा हमारा यहाँ, पंद्रह दूना तीस। अब इसको घटा दीजिए पाँच और इसको घेरिए और पंद्रह को यहाँ पे ला दीजिए। फिर पाँच का पहाड़ा कितने बार पढ़ेंगे कि पंद्रह आए या पंद्रह से कम, तो पाँच तिहाई पंद्रह, घट के दोनों जीरो हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो हमारा एक सौ नब्बे और दो सौ पच्चीस का HCF यहाँ हमारा पाँच आया। जो लास्ट में संख्या, जिस संख्या से हम भाग दिए हैं वही हमारा HCF होता है। लास्ट में कितने से भाग दिए हुए हैं? पाँच से दिए हुए हैं, इसलिए हमारा HCF यहाँ पे पाँच आ गया। इसका यही आंसर हुआ। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ही अच्छा तरह से समझ में आ गया हो। यदि इस वीडियो में कोई चीज़ समझ नहीं आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं, आपके कमेंट का हम रिप्लाई दे देंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।